नमस्कार दोस्तों, piousastro में आपका स्वागत है। नीलम को बहुत सोच समझ कर धारण करना चाहिए क्योंकि यह पहनते ही असर दिखाता है। ऐसा आपने कई लोगों से सुना होगा। क्या सच में नीलम पहनते ही असर दिखाता है और इसे कौन पहन सकता है? साथ ही khuni neelam क्या होता है, इस वीडियो में हम यही बताने जा रहे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। प्रत्येक कुंडली में कोई ना कोई कमजोर ग्रह या अशुभ ग्रह जरूर होता है। ऐसी स्थिति में ज्योतिषियों द्वारा कई प्रकार के उपाय बताए जाते हैं या फिर रत्न धारण की सलाह दी जाती है। जब किसी की कुंडली में शनि ग्रह कमजोर या अशुभ स्थिति में होता है तो उसे नीलम धारण करने के लिए कहा जाता है। यह एक मात्र ऐसा रत्न है जो महज 24 घंटे के अंदर आपको अपनी उपस्थिति महसूस कराने लगता है। शनि जितना धीमा ग्रह है, नीलम उतनी ही तेजी से असर करता है। और khuni neelam के बारे में तो कहा जाता है कि वह मात्र ढाई घंटे में अपना असर दिखा देता है। नीलम एक नीले रंग का पत्थर है जो शनिदेव को समर्पित होता है। शनिदेव, जिन्हें मारक ग्रह माना जाता है, दुख, पीड़ा, कष्ट शनिदेव से संबंधित है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नौ ग्रहों में हमारे जीवन का प्रभाव रहता है। हर ग्रह का अपना कोई ना कोई प्रभाव होता है और हर ग्रह अपनी स्थिति के अनुसार शुभ अशुभ फल देते हैं। किंतु नवग्रहों में से सबसे ज्यादा डर शनि महाराज का ही है, क्योंकि शनि ग्रह न्याय का देवता है। कर्म शनि द्वारा ही देखा जाता है, क्योंकि शनिदेव को कर्मों पर अधिकार है। आपका फल आपके कर्मों के हिसाब से मिलेगा। शनि ग्रह की वक्र दृष्टि यदि आप पर पड़ गई तो फिर आपको परेशानियों का सामना करना पड़ता है। चाहे आप लाख दक्ष क्यों ना हो, मतलब आपके अंदर कितने भी टैलेंट क्यों ना भरा हो, किंतु यदि शनि ग्रह की शुभ दृष्टि आप पर नहीं है तो जीवन में स्थिरता नहीं आएगी, यानी स्टेबिलिटी नहीं आएगी। आपके कर्म निर्धारित करते हैं कि आप पर शनि की कृपा होगी या नहीं। शनि एक धीमा ग्रह है। ज्यादातर लोग धीरे-धीरे अपनी लाइफ में तरक्की करते हैं क्योंकि उन पर शनि का प्रभाव होता है। राहु के कारण लोग अचानक से तरक्की कर जाते हैं, लेकिन शनि धीरे-धीरे तरक्की कराता है। नीलम पहनने के बाद व्यक्ति को धीरे-धीरे पता लगने लगता है कि शनि शुभ है या अशुभ। सामान्य परिस्थितियों में ऐसा ही होता है। कुछ विशेष परिस्थितियां होती हैं जिनमें नीलम पहनते ही अपना फल देने लगता है। आइए ज्योतिष के अनुसार जानते हैं। नीलम मकर और कुंभ राशि के लोग धारण कर सकते हैं। इन दोनों राशियों पर शनि का आधिपत्य होता है। इसे वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला राशि वाले लोग भी धारण कर सकते हैं। यदि शनिदेव कुंडली में कमजोर हैं, आपको उनके बल की आवश्यकता है, ऐसी स्थिति में नीलम धारण करना चाहिए। शनि पांचवें, चौथे, दसवें या ग्यारहवें भाव में हो तो भी आप नीलम धारण कर सकते हैं। कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनके आधार पर हम पता लगा सकते हैं कि हाँ जी, इनको नीलम पहनाया जा सकता है या नहीं। सबसे पहले अगर आदमी का मन चंचल बना हुआ है, वो निर्णय नहीं ले पा रहा है और उसे समझ में ही नहीं आ रहा है कि उसे कौन सा कार्य क्षेत्र चुनना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में भी नीलम बड़ा कारगर सिद्ध होता है। प्रयास कीजिए कि सबसे पहले ऐसे व्यक्ति को नीलम का उपरत्न नीली या फिर एमेथिस्ट पहनाया जा सके। दोस्तों, हमने एमेथिस्ट पर एक पूरी वीडियो बनाई है, आप चाहें तो उसे जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नीलम रत्न धारण करने के बाद व्यक्ति में दूरदर्शिता का भाव उत्पन्न हो जाता है, ध्यान केंद्रित करने की विशेष शक्ति आ जाती है और अपने लक्ष्य के प्रति ऐसे लोग कर्मठ होकर उसकी ओर बढ़ते हैं। जो लोग विभिन्न प्रकार की बीमारियों से लड़ रहे हैं, जैसे हड्डी रोग, उदर रोग, किडनी की प्रॉब्लम या कैंसर, तो ऐसी स्थिति में नीलम धारण किया जा सकता है। अगर अनिद्रा की शिकायत होती है तो भी नीलम धारण किया जा सकता है। नीलम धारण करने का सबसे बेस्ट ये लाभ है कि व्यक्ति को वो धैर्यवान बनाता है। आपके काम अटके हुए हैं, नीलम धारण करने से निकल जाते हैं। मान सम्मान और प्रसिद्धि नीलम ही दिलाता है। नीलम धारण करने से व्यक्ति के कार्यशैली में निखार आता है। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो नीलम के धारक को एक तरह से आशीर्वाद के रूप में मिली होती हैं। दोस्तों, आपने khuni neelam के बारे में भी सुना होगा। यह बैंगनी रंग का neelmani पत्थर कहलाता है। इसे khuni neelam, रक्तांबरी नीलम, रक्त neelmani और रक्तमुखी नीलम के नाम से भी जाना जाता है। यह नीलम की सबसे प्रतिष्ठित प्रकार की श्रेणी है। रक्त नीलम सितंबर में पैदा हुए व्यक्ति पहन सकते हैं। यह सामान्य नीलम से कई गुना शक्तिशाली माना जाता है। एक और चीज है दोस्तों, कुंडली में शनि और मंगल का युति अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि यह द्वंद्व योग और संघर्ष योग उत्पन्न करता है। ऐसी स्थिति में यदि सब कुछ बर्बाद हो गया है और कुंडली में शनि और मंगल एक साथ है, जिसमें शनि युति कारक भी है, तब ऐसे व्यक्ति को khuni neelam पहनना चाहिए। अब ये होता कैसे है? यह पत्थर नीले रंग का होता है, कई बार गहरे नीले रंग का भी होता है, लेकिन इस पर खून जैसे धब्बे दिखाई देते हैं। इसमें दोनों के रंग मिलने से ये बैंगनी तरह का दिखाई देता है। इसका प्रयोग करने से लकवे की समस्या दूर होती है, हड्डियों के रोग दूर होते हैं, दांतों संबंधित समस्याएं दूर होती हैं, अस्थमा का रोग खत्म होता है। और रक्त नीलम के बारे में एक और बात कही जाती है कि यह सौभाग्य को खींच कर लाने वाला होता है। इसमें दैव्य शक्तियां होती हैं। ये नीलम मंगल और शनि के संयुक्त प्रभाव का पत्थर है, इसीलिए जमीन से जुड़े हुए लोग यानी संपत्ति वाले लोग इसे धारण करते हैं। जो खनन का काम करते हैं वो लोग इसे धारण करते हैं, ठेकेदार इसे धारण कर सकते हैं। जब आपको लगे कि जीवन में वो स्थिति आ गई है कि अब इससे ज्यादा बुरा तो क्या ही होगा, तो भी आप ऐसी स्थिति में khuni neelam धारण कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि नीलम रत्न को मूंगे के साथ, माणिक्य और मोती के साथ नहीं पहनना चाहिए। जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि khuni neelam बहुत स्पेसिफिक होता है और कुछ ही लोगों को सूट करता है। इसे धारण करने की विधि बहुत सरल है। बाजार से आप नीलम ले आइए, उसकी अंगूठी बनवा लीजिए। सोने, पंचधातु या चांदी में से धारण किया जा सकता है। नीलम को बाएं हाथ के बीच वाली उंगली में पहनना उत्तम माना गया है। नीलम को शनिवार की मध्य रात्रि को धारण करना कई लोगों द्वारा उपयुक्त कहा गया है। कई लोगों का ये मानना है कि शनिवार की सुबह छह से सात के बीच में आप इसे धारण कर लें। इसको धारण करने के लिए अंगूठी को गंगा जल और कच्चे दूध से धो लिया जाता है। धारण करने के बाद शनि से संबंधित वस्तुओं का दान किया जा सकता है। शनि के और उपाय भी हैं। हमने एक वीडियो भी बनाई है जिसमें यह बताया है कि शनि कैसे आपके लिए अच्छा और बुरा है, यानी आप अपने लक्षणों से ही पता कर सकते हैं कि शनि आपके साथ किस तरह का व्यवहार कर रहा है। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसको धारण करने के लिए ओम शम शनिश्चराय नमः का जाप करना चाहिए। 108 बार जाप कीजिए और उसके बाद इसे धारण कर लीजिए। दो तीन दिन में ही आपको इसका असर पता चल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, हम इसी तरह काम की जानकारी लाते रहेंगे।